नमस्कार, आज की बड़ी खबर है, Pakistan बौखला चुका है प्रधानमंत्री Narendra Modi के मास्टरस्ट्रोक से। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री Narendra Modi का जो मास्टरस्ट्रोक था Kashmir को लेकर, Kashmir में जिस तरीके से दस हजार सैनिकों की बढ़ोतरी की गई और वहां पर सौ कंपनियां भेजी गई, उसके बाद से देश के गद्दार और Pakistan में खलबली मच चुकी है। Pakistan भी इस कदम से सहमा हुआ है और कह रहा है कि हम इस मुद्दे को पूरी दुनिया के सामने उठाएंगे। और किस तरीके से Mehbuba mufti हर दिन नए नए बयान दे रही है, उनकी बौखलाहट सामने आ रही है। जिस तरीके से सामने आ रही है News की थर्टी फाइव ए और इलेक्शन को लेकर वहां पर सुरक्षा व्यवस्था को मद्देनज़र रखते हुए केंद्र सरकार ने वहां पर अतिरिक्त सैन्य बलों को भेजा है और जिसमें सौ कंपनियां थी। उसके बाद जिस तरीके से समाचार मिल रहे हैं कि पंद्रह अगस्त के आसपास आर्टिकल थर्टी फाइव है हटाया जा सकता है और उस पर सरकार बड़ा निर्णय ले सकती है। उस कदम से Pakistan क्या अब अलगाववादी सारे बौखलाए हैं। Pakistan के विदेश मंत्रालय ने उस पर सवाल उठाया है और विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी भारत की कार्रवाई से घबरा कर कहते हैं कि भारत की युद्ध मनोदशा चिंताजनक है। भारत ने दस हजार और सैनिक Kashmir में भेजे हैं, वो मानवाधिकारों का उल्लंघन कर रहे हैं। Pakistan इस मुद्दे को पूरी दुनिया के सामने उठाएगा। भारत वार्ता के लिए तैयार नहीं है और न ही किसी और की मध्यस्थता के लिए तैयार है। यह एक विचित्र स्थिति है। आप लगा सकते हैं कि Pakistan के प्रधानमंत्री इमरान खान ने अमेरिका जाकर किस तरीके से ट्रंप के सामने गिड़गिड़ाए और कहा कि भारत आप एक महाशक्ति हैं और महाशक्ति के राष्ट्रपति हैं, आप भारत को ये दबाव डाल सकते हैं कि आप मध्यस्थता करें Kashmir के मसले पर। लेकिन भारत के विदेश मंत्रालय ने, भारत की Modi सरकार ने एकदम कड़ा जवाब दे दिया। कोई तीसरे मुल्क को बीच में हस्तक्षेप करने की ज़रूरत नहीं है, जिसको जो बात करनी है Pakistan सामने आए और सबसे पहले अपने यहाँ से आतंक को मिटाए, फिर हम बातचीत करेंगे। अब इस पर Pakistan पूरा बेनकाब हो चुका है और बात कह रहा है कि हमारे जो इंटरनल मैटर है, हम अपनी सेना को कहीं भी भेजें, उससे उसको क्यों सिरदर्दी है। आपने देखा जिस तरीके से बालाकोट स्ट्राइक के बाद किस तरीके से Pakistan ने अपना एयर स्पेस बंद कर रखा था, उसको करोड़ों का नुकसान हुआ, तब जाके उसको अकल आई और उन्होंने भारत के सामने ये भी शर्त रखी कि जो फॉरवर्ड बेस है अपने लड़ाकू विमानों को हटा दें, तब हम एयर स्पेस खोलेंगे। लेकिन भारत की सरकार ने उनको कड़ा जवाब देते हुए कहा कि हम आपकी एक भी शर्त नहीं मानेंगे, आपको खोलना है तो अपना एयर स्पेस खोल सकते हैं। तब जाके उन्होंने एयर स्पेस खोला। अब आप बता सकते हैं कि किस तरीके से ये जो दस हज़ार सैनिक Kashmir में भेजे हैं अतिरिक्त, तो इससे कितने बौखला गए हैं Pakistan. किस तरीके से आपने देखा होगा कि कुछ दिनों से ये समाचार मिल रहे हैं कि बॉर्डर पर घुसपैठ की कोशिश Pakistan लगातार कर रहा है। उसमें Pakistan को करारा जवाब भारत की सेना ने दिया। Pakistan के अनेकों जो चौकियां हैं वो उड़ाई है और उसमें Pakistan को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा और जिसके बाद उन्होंने भारत के राजनयिक को भी बुलाया और उस पर अपना प्रोटेस्ट दर्ज कराया। ये बात तो अलग हुई, लेकिन जिस तरीके से Pakistan एक तरफ अपने देश में रोटी और नान को लेकर, उनकी कीमतों को लेकर बात कर रहे हैं, उनके प्रधानमंत्री उनके कीमतों पर नियंत्रण करने के लिए फैसले ले रहे हैं, मतलब इतनी भुखमरी वाली स्थिति हो गई है कि Pakistan के प्रधानमंत्री इमरान खान को वहां पर रोटियां और नान के रुपयों को लेकर बड़ी मीटिंग बुलानी पड़ती है और उस पे कीमतें तय करनी पड़ती है। तो लगा सकते हैं कि अब रोटी और नान के चक्कर में ये देश लगा हुआ है। एक तरफ भारत जहां चंद्रमा पे जा रहा है, ये रोटी और नान के चक्कर में पूरा देश लगा हुआ है। आपको बता दें वहीं बहुत बड़ा विरोध हो रहा है Pakistan में, जिस तरीके से महंगाई बढ़ी है। आज ही Pakistan में पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़ी है, जिससे पूरा Pakistan सकते में है। भारत के राजनेता भी सुनते होंगे, भारत में ये अक्सर कहा जाता था कि भारत के पड़ोसी देशों में पेट्रोल की कीमतें सस्ती हैं, लेकिन आप लगा सकते हैं कि सौ से ऊपर वहाँ पर पेट्रोल की कीमतें बढ़ चुकी हैं। तमाम नान रोटी हर चीज़ की वहाँ महंगाई डे बाय डे बढ़ती जा रही। Pakistan में त्राहिमाम मचा है, लेकिन दूसरी तरफ ये Kashmir का राग अलापना नहीं छोड़ते हैं। तो ये Pakistan को बहुत बड़ा झटका है कि जिस तरीके से Pakistan में भारत के एक निर्णय से पूरी बेचैनी बढ़ गई है, वो समझ सकते हैं कि Pakistan समझ चुका है कि Pakistan जो घुसपैठ कराने की कोशिश कर रहा था Kashmir के द्वारा, अब भारत की एजेंसियों ने, भारत की सुरक्षा एजेंसियों ने, भारत की खुफिया एजेंसियों ने Pakistan के उस मंसूबे को भांप लिया और उससे पहले ही वहां सैनिक भेज दिए और जिससे Pakistan की पूरी योजना फेल हो गई। और अगर Pakistan इस तरीके के बयानबाजी करता है तो भारत और Pakistan की बातचीत कभी हो नहीं सकती है। अब भारत सरकार अगर Kashmir में कोई निर्णय करती है तो उससे Pakistan में बौखलाहट बढ़नी ज़रूरी है। वहीं Mehbuba mufti आज बयान देती है कि Kashmir एक मुस्लिम बहुल मुल्क है। आप लगा सकते हैं कि ये Kashmir को अलग मुल्क बता रही है और वो भी मुस्लिम बहुल। आप देख सकते हैं भारत एक हिंदू बहुल देश है, लेकिन कभी ये नहीं कहा जाता है, इसको सेकुलर राष्ट्र कहा जाता है। लेकिन जैसे ही Kashmir की बात कर रहे हैं तो Kashmir को ये अलग मुल्क बताने की कोशिश कर रही हैं। इस तरीके से Mehbuba mufti बेनकाब हो गई है। आपको बता दें, अभी सबसे बड़ी खबर आज की ये रही Pakistan में जिस तरीके से कुलभूषण जाधव को किडनैप किया और उनको वहाँ Pakistan में गैरकानूनी तरीके से उनको वहाँ पर रखा अपहरण करके। Pakistan ने जो काउंसलर एक्सेस देने की बात जो जिस तरीके से वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में हारे थे केस को और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने फैसला सुनाया कि जो सजाए मौत है उस पर तुरंत रोक लगा देनी चाहिए और काउंसलर एक्सेस देनी चाहिए कुलभूषण जाधव को। लेकिन Pakistan फिर बेनकाब हो गया है, किस तरीके से इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का मजाक उड़ा रहा है, किस तरीके से उन्होंने अब शर्तें रख दी हैं जबकि काउंसलर एक्सेस के लिए कोई शर्त नहीं हो सकती है। अब उन्होंने कहा है कि भारत के जब अधिकारी मिलेंगे उस समय Pakistan का भी अधिकारी रहेगा और उसकी सीसीटीवी रिकॉर्डिंग होगी। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके का Pakistan अपना षड्यंत्र रच रहा है। Pakistan बेनकाब हो रहा है, वो समझ रहा है कि अगर कुलभूषण जाधव ने Pakistan को बेनकाब किया, Pakistan की पूरी चाल बेनकाब हो जाएगी। Pakistan अपनी पोल नहीं खोलना देना चाहता है, इसलिए वो कुलभूषण जाधव के सामने सीसीटीवी रिकॉर्डिंग कराना चाहता है और अपने यहाँ के आईएसआई के एजेंट को, वहाँ के अधिकारी को वहाँ पर मौजूद रहने के लिए कह रहा है, जबकि राज जो काउंसलर एक्सेस है उसमें कोई पाकिस्तानी अधिकारी नहीं आ सकता, ना ही उसकी रिकॉर्डिंग हो सकती। ये मीटिंग बिल्कुल गुप्त होगी भारत के अधिकारियों के बीच और कुलभूषण जाधव के बीच। तो ये Kashmir से लेकर Pakistan और कुलभूषण जाधव को लेकर जिस तरीके से Pakistan बेनकाब हो रहा है वो बहुत बड़ी खबर है। वही दूसरी खबर, आज प्रधानमंत्री Narendra Modi से Farooq Abdullah मिले। Farooq Abdullah ने ये बात रखी प्रधानमंत्री Narendra Modi से कि जो भी कदम आप उठाएंगे आप जल्दबाजी में मत उठाना, ये Kashmir के, के हालातों को देख कर लेना, क्योंकि Kashmir में हालात बिगड़ सकते हैं। तो ये समझ सकते हैं कि Pakistan और जो ये अब्दुल्ला परिवार है अपने बेटे उमर अब्दुल्ला को भी साथ लेके गए थे और किस तरीके से वो 35 ए पर, क्योंकि जिस तरीके से खबरों का बाजार गर्म है 35 ए को हटाने को लेकर, Farooq Abdullah वहां पहुंचते हैं प्रधानमंत्री के पास और इस तरीके की गिड़गिड़ाने लगते हैं। तो लगता है कि अगर 35 ए वहां पर हटाया जा सकता है तो लगता है Pakistan और Farooq Abdullah और Mehbuba mufti के होश उड़ जाएंगे, उनकी राजनीतिक दुकान बंद हो जाएगी और Pakistan पूरी दुनिया में कितना भी चिल्ला ले लेकिन उसकी अहमियत कोई नहीं देने वाला है। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।